बाई हम अचानक आफरीका क्यों जा रहे अरे ऐसे ही मतलब बहुत दिन हुआ कई घुमने भी नहीं गए तो सोचा इस बार आफरीका जाते अरे वाँ भाई आप तो ग्रेट हो साला चार साल के बाद एक लड़की पटी है इसके लिए मैं आफरीका क्या चान तक जा सकता हो भाई एक बाद बताओ बोलना ये प्लेन के टायर तो हवा में हाँ फिर अगर ब्रेक लगया तो प्लेन रुकेगा केसे अबै नीचे उतार प्लेन को नीचे उतार आभी सर सर क्या हुआ आप मुझे बताओ मैं आपकी हेल्प करती हूँ तुम लोगों ने हमारी जिंदकी को क्या गोटिया समझके रखाए क्या जो हवा में लटकती रहेगी मतलब मैं समझे नहीं ये प्लेन को हवा में ब्रेक केसे लगेगा यहाँ बुजूर्ग आदमी बेटा है अगर ब्लैडर बेडर फट गया तो सुसु कहा से करेगा वो सर आप शांत हो जाओ यहाँ पर टॉलेट है हमारे प्लेन में हाँ फिर भी मान लो अगर गलती से सामने से कोई प्लेन आता है तो ब्रेक केसे लगेगा सर आप शांत हो जाओ ऐसा कभी नहीं होता अंदर पाइलेट बेटे वो समाल लेंगे कौनसा माल फुक के बेटा है वो मैं बिना ब्रेक की साइकल नहीं चलाता वो प्लेन चला रहा है देखो सर आप गुसा मत करो शांत हो जाओ नहीं हट तु ड्राइवर से मिलना है मुझे भाई ड्राइवर नहीं प्लाइवूड होता है अरे सर प्लाइवूड नहीं पाइलेट होता है वो अबे नुन्नू चाकू पे गिरे या चाकू नुन्नू पे गिरे कत्ता तो नुन्नू यह ना मंजे वागाचे पंजे ड्राइवर को बुला तू सर सर आप बेठिये शांती से में बात करती हो पाइलेट से ठीके हाँ ठीके हाई मैसेल्फ नागेश नंगे उर्फ नागू आप टेररिस्ट हो क्या चलो ये बुद्धी पकाएगी मैं दोपेक लगा के सोजाता हूँ क्या आपको पता नहीं ऐसा चीज करना पाप है सारी दुनिया करती है मैंने ऐसा क्या पाप किया कौन सी संकटन से हो तुम अखिल भारतिये बेवडा किंग मित्रमंडर क्या अबे चुपना बुद्धी क्या दिमाग का दाई कर रही है बै साला प्लेन में भी शांती नहीं मिलती बचाओ बचाओ ये आदमी बॉम फोड़ रहा है अरे माना देशी दारू किसी बॉम से कम नहीं लेकिन देखा देखा इसने बॉम बोला अभी सब लोग अपने अपने पारिशुट पहिन के जंप लगाओ अबे ये बुद्धी की मज सुनो सठी आ गई है भौपाडी की मजनू तुने बताया नहीं प्लेन में डिस्को भी चलता है मजनू चल ये पाइलेट के आप फुकरे देखके आते साला किदर भाग गई है लोग भाई आप टेंशन मतलो में प्लेन चलाऊगा क्या तुने कभी प्लेन उड़ा है हाँ भाई बच्पन में बहुत उड़ा है वो पेपर वाला प्लेन क्या मैं तो दिकन रहा हूँ ये क्या कर रहा है मजनू ये कौन से जंगल में पहुच गए हम लोग भाई गाव लग रहा है कोई लेकिन ये घडी में तो 16th century बता रहा है लगता है हम time travel करके past में पहुच गए भाई नागू कहा चला गया साला खुसट बुड़ी ने वाट लगाई मेरे अच्छे से लेकिन आखिर में जान बचाई मेरे कच्छे ने शायद वो प्लेन से सुमड़ी में निकल गया भोपारिका भाई वो देखो वहाँ पेड़ के पिछे कुछ हिल रहा है हाँ रे शायद कोई हिला रहा है चल देखते इसकी मान ए क्या चल रहा है इदर आप महाशे कोन हो भाई इसे पहचा न ये तो अपना न्यूट या है आई जाक न्यूटन नाम है हमारा खोड़ा तमीज से बात करो तेरी तमीज की कमीज बना के फाड़ के फेक दूँगा समझा साला फ्यूचर में तेरे वज़े से कितने मासूम बच्चों पर आत्याचार होता है मालू माम मैंने क्या किया है अरे क्या कुछ नहीं किया पूछ फर्स लॉव, सेकेंड लॉव, थर्ड लॉव, इसका लॉव, उसका लाओ दिन बर बैटके हिलाओ, और लॉव बनाओ, कोई और काम धन्दा नहीं के तरेको और ये पेड के नीचे बैटके कोई हिलाता है बे और वो भी एपल के लॉव, मस्तूर्बेशन ये कौन सा लॉव है अबे इसी लॉव के वज़े से फ्यूचर के सारे इंजिनेरिंग स्टूड़न जिन्दा है वरना कपके मर जाते तेरे लॉव के चक्कर में आइच्छा कावत महाशे, क्या आपने कभी सोचा है जो अपल अभी आपके सर के उपर गिरा वो निचे ही क्यों गिरा, उपर क्यों नहीं गिरा हाँ, तो उसमें क्या है, ग्राविटी से, चौथी में सिखा था आरे आप तो महान साइंटिस्ट हो सर मुझे आपके चरन चुने सर भाग रहे भाग भाग चरन के नाम पे क्या क्या चुएगा पता नहीं सर एक बार छुने दो ना सर प्लीज ए ने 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 हर ने मजनू प्लेन निका चल हाँ भाई बैट बैट जल्दी ये कौन सी मशीन है ये टाइम मशीन है इसका इन्वेंशन किस ने किया था ये मेरे राइट वाले ब्रदर ने किया था तू प्लेन चला ना चापलूसी करने के आदत जाती नहीं ये साइंटिस लोगों की ए न्यूट्या जा वो नारियल के पेड के नीचे पेड की हिला एपल की जगा नारियल गिरेगा सबकी जिन्दगी सुदर जाएगी भाही सीट बेड पेड पेड लो क्यो अबे मजलू रुक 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 हाँ पोच गए चलो अभी न्यूटन का चाप्टर खतम हो गया दुनिया के किसी बच्चे को फाल्तू के लौ पढ़ने की ज़र्रोत नहीं होगी भाही एक बार गूगल तो कर लो हाँ गूगल कर लेता हो फू इन्वेंटेड ग्राविटी प्राश इसकी माँ फू इन्वेंटेड टाइम मशीन बजलू भाही मार का सम्मेने कुछ नहीं किया न्यूटन इन्वेंटेड लौ अफ मस्तूर्बेशन इन सिक्स्टीन हंडड़ सो हे गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ठोको नए हो तो सस्क्राइब ठोको और वो घंटा बजाना मत भूलो जिससे तुमें मेरे हर एक नई वीडियो का नोटिफिकेशन आएगा बाकी मैं आपको फिर मिलूँगा एक नई वीडियो में किसी नई टॉपेक के साथ तब तब के लिए अलविदा